हेलो एवरीवन, नमस्कार। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, केस डिस्पोजअप का क्या मीनिंग होता है, आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको लीगल टॉपिक्स पर नई नई जानकारियां मिलती रहती हैं। अपनी किसी भी क्वेरी के समाधान के लिए वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी लिख सकते हैं। दोस्तों, आपने कोर्ट केसों से संबंधित ये शब्द तो काफी बार सुना होगा कि कोर्ट ने केस को डिस्पोज ऑफ कर दिया है। काफी लोग जो लीगल फील्ड से जुड़े नहीं होते हैं, उनको लीगल फील्ड में यूज होने वाले अधिकतर शब्दों का लीगल मीनिंग पता नहीं होता है। दोस्तों, जब कोई व्यक्ति कोर्ट में किसी कानूनी समस्या के चलते अपना केस फाइल करता है और उस केस में कोर्ट से अपने लिए रिलीफ की मांग करता है, जिस पर कोर्ट उस केस से जुड़े सभी पक्षकारों के पक्ष को सुनती है, जिसके बाद कोर्ट उस केस में अपना फाइनल निर्णय सुनाती है और केस को डिस्पोज ऑफ कर देती है, यानी केस को समाप्त कर देती है। और कोर्ट अपने जजमेंट के अंत में केस डिस्पोज ऑफ करके लिखती है तो इसका मीनिंग यह हुआ कि कोर्ट द्वारा मामले को समाप्त कर दिया गया है। यहाँ पर ना तो कोर्ट ने वादी के केस को एक्सेप्ट किया है और ना ही रिजेक्ट किया है। इस प्रकार जब कोर्ट केस को डिस्पोज ऑफ करती है तो इसका अनुमान नहीं लगाया जा सकता है कि वादी को कोर्ट द्वारा क्या रिलीफ ग्रांट किया गया है या फिर कोई रिलीफ ग्रांट नहीं किया गया है। इसके लिए कोर्ट के जजमेंट को डिटेल में पढ़ना जरूरी हो जाता है। उसी से यह पता लगाया जा सकता है कि कोर्ट द्वारा वादी को क्या रिलीफ ग्रांट किया गया है और क्या रिलीफ ग्रांट नहीं किया गया है। तो दोस्तों, I hope की वीडियो जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपनी किसी भी कानूनी समस्या के लिए आप मुझे स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नई कानूनी जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ और सुरक्षित रहें। Have a great day.